हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे एसएससी जूनियर इंजीनियर के दोस्तों form fill up के बारे में। इस video में मैं आपको दोस्तों रजिस्ट्रेशन से लेकर के पूरे प्रिंट तक पूरा मैं डिटेल आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आपको किस प्रकार से इसका फॉर्म फिल करना है, तो इसके लिए आप video को एंड तक जरूर से देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में भी मैंने यहाँ दोस्तों इसका लिंक पिन कर दिया है, तो आप वहाँ से आ जाएंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो यहाँ पर दोस्तों आपका यदि पहले से रजिस्ट्रेशन हो चुका है तो आप यहाँ पर अपना यूज़र नेम और यहाँ पर पासवर्ड वगैरह फिल करके आप यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। अगर आपका पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं है तो नीचे आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे दोस्तों न्यू यूज़र रजिस्टर नाउ। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको कुछ इस प्रकार से पेज खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना बेसिक डिटेल फिल करना होगा, देन उसके बाद और भी बाकी डिटेल्स आपको फिल करने होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर बात कर ली जाए बेसिक डिटेल्स में, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पूछा जाएगा कि आपके पास आधार कार्ड है या नहीं। अगर आपके पास आधार है तो आप येस कर देंगे, नहीं है तो नो सेलेक्ट कर देंगे। अगर आपके पास आधार नहीं है तो दोस्तों यहाँ पर टाइप ऑफ आईडी में आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे आपकी जो भी आईडी होगी, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, PAN card, passport, voter ID, तो इस प्रकार से आप उसको फिल कर देंगे। और यदि आपके पास आधार है तो आप यहाँ पर येस सेलेक्ट कर देंगे। जैसे आप दोस्तों यहाँ पर येस सेलेक्ट करेंगे आपको ये आईडी वाला फिल नहीं करना होगा। तो उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आधार नंबर फिल करना होगा, फिर उसके बाद आपको फिर से फिल करके वेरीफाई करना होगा दो बार। और नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर अपना नाम फिल करना होगा, नाम को दोबारा फिल करना होगा वेरीफाई करने के लिए। इसमें आप दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको दो बार एक ही चीज़ फिल करना है दोस्तों। एक बार आप फिल करेंगे उसके बाद वेरीफाई करने के लिए दोबारा आपको फिल करना पड़ेगा। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर पूछा जाएगा कि आपने अभी पहले अपना नाम वगैरह चेंज कराया है या नहीं, तो आप उस प्रकार से फिल कर देंगे। और नीचे दोस्तों आपका फादर नेम, फिर उसके बाद वेरीफाई करना होगा फादर नेम दोबारा भर करके, फिर आपका मदर नेम, फिर वही आप वेरीफाई करेंगे। देन उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करना होगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका है कि टेंथ क्लास के एग्जामिनेशन डिटेल्स के बारे में, तो यहाँ पर आप अपना बोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे। तो आपका कौन सा बोर्ड होगा, जो भी आपका बोर्ड होगा दोस्तों आप वो सेलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर यूपी वाले बच्चों के लिए बता देता हूँ कि वहाँ पर हम लोगों का बोर्ड है board of high school and intermediate education Uttar Pradesh. तो इस प्रकार से आप अपना बोर्ड वगैरह फिल कर देंगे दोस्तों। उसके बाद आप फिर से आपको वेरीफाई करना होगा इसे फिल करके दोबारा। देन उसके बाद दोस्तों आपको अपना हाई स्कूल का रोल नंबर यहाँ पर फिल करना है, फिर आप वेरीफाई कर लेंगे रोल नंबर दोबारा फिल करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पासिंग ईयर का ऑप्शन आ जाएगा, आप कौन से ईयर में टेंथ पास हैं तो उस प्रकार से आप फिल कर देंगे जिस भी ईयर में आप टेंथ पास किए हैं। फिर दोबारा से आपको वेरीफाई करना होगा। नीचे आपको दोस्तों जेंडर फिल करना है, जेंडर में आपका जो भी जेंडर होगा वो आप फिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे आपका मोबाइल नंबर फिल करना होगा। देन उसके बाद आपको ईमेल आईडी, उसके बाद दोस्तों आपको अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना होगा, कौन से स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, तो आपका जो भी स्टेट होगा आप इस प्रकार से फिल कर दीजिएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप अपना ये बेसिक डिटेल फिल करेंगे तो उसके बाद दोस्तों आपका एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पर फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें आपको अपनी कैटेगरी फिल करनी होगी, जो भी आपकी कैटेगरी होगी आप इस प्रकार से फिल कर दीजिएगा। देन आपको दोस्तों नेशनलिटी फिल करना है, उसके बाद आइडेंटिफिकेशन मार्क्स यहाँ पर फिल करना है, जो भी आपके बॉडी पर मार्क होगा तो आप उसको यहाँ पर फिल कर देंगे दोस्तों। और उसके बाद नीचे दोस्तों यहाँ पर पूछा जाएगा कि आप डिसेबिलिटी कैटेगरी में आते हैं, यदि आप आते हैं तो येस या नो उस प्रकार से सेलेक्ट कर दीजिएगा दोस्तों। और नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर पूछा जाएगा परमानेंट एड्रेस, तो अपना एड्रेस फिल कर दीजिएगा। नीचे आपको स्टेट के बारे में पूछा जाएगा तो आप स्टेट फिल कर दीजिएगा। देन उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपका डिस्ट्रिक्ट वगैरह पूछा जाएगा, फिर पिन कोड फिल करना है। देन उसके बाद दोस्तों आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो ये फिल कर देंगे। तो उसके बाद ये वाला ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके सेव कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर डिक्लेरेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको I agree पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर के इसको एक ड्राफ्ट प्रिंट भी कर सकते हैं और अपनी जो जो भी चीज़ें आप फिल किए होंगे उसको आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर फाइनल सबमिट कर देंगे। जैसे दोस्तों आप फाइनल सबमिट कर देंगे तो आपके ईमेल और फ़ोन नंबर पे ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और साथ ही पासवर्ड आपको दिया जाएगा। तो फिर दोस्तों उस रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को आपको फिल करके लॉगिन करना होगा। तो चलिए हम दिखा देते हैं। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप होम पेज पर आएंगे तो यहाँ पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको भेजा गया आपको वो फिल करना है। उसके बाद जो पासवर्ड वहाँ पर दिया होगा आप पासवर्ड फिल करेंगे। देन उसके बाद दोस्तों नीचे आप कैप्चा फिल करके यहाँ पर आप लॉगिन कर देंगे। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पर नेम वगैरह आ जाएगा। यहाँ पर आपको पासवर्ड चेंज करना होगा तो आप पासवर्ड चेंज कर देंगे, लॉग आउट भी कर सकते हैं। तो नीचे आपको आ जाना है दोस्तों और यहाँ पर आपको ये वाली वैकेंसी दिख गई होगी। यहाँ पर जूनियर इंजीनियर, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल। तो आपको दोस्तों नीचे आना है और यहाँ पर अप्लाई वाले पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ अप्लाई पर क्लिक करेंगे दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपका ओपन हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जब आपका इस प्रकार से ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आपको दोस्तों ज़्यादा चीज़ें भरनी नहीं होंगी दोस्तों। आप जो जो भी चीज़ें यहाँ पर अपना फिल किए होंगे रजिस्ट्रेशन के टाइम सारा चीज़ वहीं पर आ जाएगा आपका ऑटोमेटिकली। आपका यहाँ पर कुछ ही चीज़ें आपको फिल करनी है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नेम वगैरह आ गया, father name, mother name, date of birth, तो ये सारी चीज़ें आपको फिल नहीं करनी दोस्तों। यहाँ पर आपका एज आ जाएगा, उसके बाद जेंडर है, कैटेगरी है और दोस्तों यहाँ पर नीचे जो भी डिटेल्स आप फिल किए होंगे वो सारा डिटेल आ, जा, आ जाएगा दोस्तों। आपको यहाँ पर ये एग्जामिनेशन सेंटर्स वाले पर क्लिक करना है दोस्तों। तो यहाँ पर जितने भी सेंटर्स अवेलेबल होंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से फिल कर देना दोस्तों। जो आपके आसपास होगा तो आप वही फिल कर देंगे। तो आप यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिया जाएगा दोस्तों, इन तीनों में आप कोई भी सेंटर वगैरह चूज कर सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से आप तीन सेंटर चूज कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पूछा जाएगा एक सर्विसमैन के बारे में, तो यदि आप एक सर्विसमैन हैं या नहीं तो इस प्रकार से आप फिल कर देंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप नीचे स्क्रॉल करके आ जाएंगे। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर फिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप नीचे स्क्रॉल करके आ जाएंगे तो और यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए या नहीं। तो यदि आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए तो आप यहाँ पर यस सेलेक्ट कर देंगे, या नहीं चाहिए तो आप यहाँ नो सेलेक्ट कर देंगे। फिर नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कि कौन से पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, जिस भी ब्रांच से आप डिप्लोमा या बीटेक किए हुए हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे दोस्तों। उसके बाद आपको दोबारा से यहीं पर फिल करके कंफर्म कर लेना है। देन उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करना है। यहाँ पर आपका डिप्लोमा या डिग्री के बारे में यहाँ पर आप फिल करेंगे कि आपका कौन सा कोर्स कर चुके हैं दोस्तों। यहाँ पर M S C, M Tech, M E, यहाँ पर फिर उसके बाद बी एस सी है, नीचे बी टेक, बी डिप्लोमा है। तो जो भी आपका कोर्स होगा दोस्तों आप यहाँ पर इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका आ जाएगा कौन से ब्रांच से आप किए हुए हैं, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आप इस प्रकार से फिल कर देंगे अगर आप इलेक्ट्रिकल से किए होंगे तो। उसके बाद दोस्तों स्टेटस आपको यहाँ पर फिल करना है कि आप पास हैं या अपीयरिंग है, तो आपका जो भी है आप वहाँ पर फिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको पासिंग ईयर पूछा जाएगा, तो पासिंग ईयर आपको इस प्रकार से फिल कर देना है दोस्तों, जो भी आपका पासिंग ईयर होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टेट वगैरह पूछा जाएगा, तो जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं आप वो स्टेट फिल कर देंगे। और यहाँ आगे दोस्तों आपका नेम आप बोर्ड या यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना होगा, तो आपका यदि बोर्ड यहाँ पर मिल जाए तो आप वो फिल कर दीजिएगा, अगर ना मिले तो आप अदर फिल कर सकते हैं दोस्तों। यूपी वालों के लिए यहाँ पर आप board of technical education Uttar Pradesh यहाँ पर आ जाएगा, तो आप वही फिल कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपना रोल नंबर फिल करना है, उसके बाद परसेंटेज या सीजीपीए जो भी है आपका वो फिल कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और ज़रूरी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दे देना चाहता हूँ दोस्तों। यहाँ पर जैसे आप जो भी अपना यहाँ पर कोर्स सेलेक्ट करेंगे, डिप्लोमा यदि आपने सेलेक्ट किया होगा तो आपको यहाँ पर रोल नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। तो रोल नंबर वाले में दोस्तों आपको अपना इनरोलमेंट नंबर फिल करना है आपका, क्योंकि रोल नंबर तो हर सेमेस्टर में बदलता रहता है, तो यहाँ पर रोल नंबर लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर अपना एनरोलमेंट नंबर फिल करना है। उसके बाद दोस्तों आगे यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा कि do you want to make your personal information available for accessing job opportunities, तो आप यहाँ पर येस या नो अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे दोस्तों। और नीचे यहाँ पर दोस्तों आपका एड्रेस वगैरह सारा चीज़ आ जाएगा, तो आपको इसे फिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं और अब बात कर लेते हैं यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर के बारे में। तो यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर में दोस्तों आपका जो फोटो होना चाहिए वो आपका 20 से 50 के बी के बीच में होना चाहिए। फॉर्मेट इसका जेपीईजी या जेपीजी होना चाहिए। और आपको जो इमेज साइज है वो आपका 3.5 सेंटीमीटर विड्थ होना चाहिए और 4.5 सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए। तो इस प्रकार से आप एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। और यहाँ पर अगर सिग्नेचर के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर सिग्नेचर का जो साइज़ है आपका 10 से 20 के बी के बीच में होना चाहिए, इसका भी फॉर्मेट सेम रहेगा। और जो इमेज साइज है दोस्तों 4 सेंटीमीटर यहाँ पर विड्थ है इसकी और जो 2 सेंटीमीटर हाइट है, तो आप इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों आपका कुछ इस प्रकार दोस्तों आपका फोटो और सिग्नेचर सेलेक्ट कर देंगे दोस्तों। फोटो में दोस्तों आपका क्या होना चाहिए कि यहाँ पर लिखा गया है कि 12 मई 2022 से पहले का आपका फोटो नहीं होना चाहिए, तो आपका 12 मई 2022 के बाद का फोटो है तभी आप उसे अपलोड करिएगा दोस्तों, नहीं तो आप अपना नया फोटो बनवा लीजिएगा। और यहाँ पर आप एस या नो सेलेक्ट कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर पूछा गया है कि आपका 12 मई 2022 के बाद का फोटो है या उससे पहले का है, तो आप इस प्रकार से येस या नो सेलेक्ट कर देंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन वाला आप फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप प्रीव्यू वाले पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप प्रीव्यू वाले पर क्लिक करते हैं तो आपका पूरा फॉर्म इस प्रकार से खुल करके आ जाएगा। तो अब इसमें आप अपने सारे डिटेल्स देख लीजिएगा, जो जो आपने फिल किए होंगे आप सही फिल किए या नहीं, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। तो आप स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे, अपना पूरा चेक कर लीजिएगा। देन आपको दोस्तों यहाँ पर एक एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। आपको यदि यहाँ पर कुछ गलती हो गई है तो आप एडिट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे दोस्तों। सबमिट पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे आपका थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों, आपका यह सबमिट हो जाएगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर सबमिट करेंगे आपको यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पर येस पर क्लिक कर देंगे। अगर आप दोस्तों यदि पेमेंट आपको करना होगा तो आप कर दीजिएगा। अगर आप कैटेगरी वगैरह में आते हैं तो आपको पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी दोस्तों, आप यहाँ पर पेमेंट कर देंगे दोस्तों। पेमेंट आपका सौ रुपये का यहाँ पर पेमेंट होगा। देन उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो उसके बाद दोस्तों आपका प्रिंट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप प्रिंट कर लेंगे अपना फॉर्म।